असलाम अलेकों वेलकम बैक टू माय चैनल कैसे हैं आप लोगों करती हूं ठीक होंगे और मैं भी बिलकुल ठीक ठाक हूं तो यह हो गई हमारी मॉर्निंग और नाचते का टाइम हैं बच्चे फॉल टाइम घर में आजकर तो मैं अपने लिए बनाने लगी ती स्टॉबरी शे यह ते फिरे उसके बाद ती मैं और ढाली थी तो चम्मचीन है उसके और बाद आइस डालेंगे और इसको भस जीसर को चला लेंगे और यह ठंड़ ठंडा जीस रेडी ओगया मिलक्SHE Αज फिर अनाविया के लिए नाचते बनाया था अंड़ और स्लाइस अंड़ और कर दो कर दो कर दो कर देंगे तो अभी इसको अच्छे से वाश करा देते हैं आप लोग यही यूज करें उसके बाद हम न्यू बैक दिलाएंगे आपको जुन जुन जुनाएं मैं कर दो है न जो को बाइक काप्रें तेस्ट कि है इसटेब इसको अंदर रहे लिखिए लोगे आपक में पंगेट का अरुपिर इसको अदर रहे देखें अच्छाना आपियों को ना बड़ा शौक है अपना कबर साफ उद्रा रखने की नहीं वो फैलने देती है बिल्कुल भी यह है अनाबिया कबर्ड और यह और उर्ज बास्किट में उसके सारे ट्राउसर्स हैं वाकी सारी टी शिर्ट फ्रॉक्स हब तैय करके अच्छा उन्हों खुद भी शौक है कभी भी निकालेंगी ना तो उसकी बात भी जो रिटन रखेंगी तैय करके ही रखेंगी और अगर उनका कबर्ड खराब हो जाए तो फिर मुझे कहती है जब बहुत जादा हो जाए तो यह मुमा के मेरे साथ हेल्प कराने नहीं तो फिर खोद ही अपना कबर्ड साफ रखती है और यह मेरे हजबिन के हैं यह मैंने तैय लगा दिया अच्छ उनकी निशानी है और दुसकी बात यह के जो है ना मजबूत भी बहुत है और यह मैंने अपने कपड़े भी तैय लगा के कबर्ड में रख दिये हैं और यह कपड़े धुल के आके तैय करने का सबसे बड़ा काम निपट गया है आज के दिन में और यह पूरा बैडरूम भ भी तक निकले में हैं घर हमारा थोड़ सा ठंडा रहता है तो रात में हमें सर्थी लगने लगती है और जी टिमाटरों का क्या हाल है आपकी तरफ हमारे पास तो इतने टिमाटर आए में और टिमाटर इतने सस्ते हुए में कि पांच-बच किलो से कम तो कोई भी लेके ही न आ रहा है तो मैंने का कहां रखूं इतने जादा तो यूज भी नहीं है तो बस फिर जो है ना टिमाटर का सोचा पीश बना के रखते हैं तो वो यूज में आ जाएंगे और अगर मतलब देर भी हो गई तो फ्रेज हो जाएंगे तो फिर खराब नहीं होंगे तो इसलिए मै जाएंगे मेरे किचन के जो सोच है ना जहाँ पे मैं सब चीज़ें के रंडर करती ती यूज करती थी जूसर मैशीन तो वो खराब हो गया है। तो इसलिए मुझे अपना काम यहां पर आईलन स्टेन्ड पे करना पड़ता है जितना भी जूसर का काम होता है तो इसलिए बढ़नी में मतलब एक जार में डाल के रख लूँगी जार वाला हम रख देंगे फ्रिज के दर्वाजे पे वो पर बहुत जल्दी जमेंगा इतनी तो अभी जो आजकल में यूज होगा वो इसमें से यूज हो जाएगा फिर जैसे ही खतम होगा फिर हम एक थेली को जो है ना आश्या सामनी से हटो आश्या सामनी से बहुत सबस्क्राइबार से इस थेगिए आश्या से घ्रु़गी जिय्या से युजगी कर देंगे तो